नमस्कार मित्रों, आप सभी का Om digital study के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन। इस सीरीज के अंतर्गत हम आरपीएससी के द्वारा 2018 से 21 तक की परीक्षाओं में पूछे गए राजस्थान इतिहास, कला, संस्कृति और भूगोल के प्रश्नों का क्विकली रिवीजन कर रहे हैं। तो आज का हमारा सेकंड ग्रेड परीक्षा का पेपर रहेगा 2018 में जो आयोजित हुआ था, 3 जनवरी 2019 को ये एग्जाम हुआ था। तो इसके पेपर में पूछे गए राजस्थान इतिहास, कला, संस्कृति और भूगोल के महत्वपूर्ण प्रश्नों का डिस्कस करेंगे, जो आपके आगामी सभी प्रतियोगी परीक्षा, विशेष करके आपका जो RAS है, इसके अलावा Aen, JEN और आपके स्कूल लेक्चरर है, इसके अलावा आपके जो सीनियर टीचर इत्यादि तमाम प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए यह सेशन काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। तो चलिए क्विकली हम इनका है वो रिवाइज करेंगे। वैसे डिटेल में हम पहले ही इनका ऑलरेडी 2-3 बार हम यूट्यूब के लाइव सेशन के माध्यम से डिटेल में एनालिसिस है वो कर चुके हैं। तो देखिए पहला प्रश्न है इसमें, लोक देवता गोगा जी किस शासक के समकालीन थे? महमूद गजनी, महमूद गौरी, इल्तुतमिश या अलाउद्दीन खिलजी। तो लोक देवता गोगा जी महमूद गजनी के समकालीन थे और ऐसा दशरथ शर्मा जी अर्ली चौहान डायनेस्टी में है वो बताते हैं। तो एक राइट आंसर हो जाएगा। मीरा द्वारा चित्तौड़ परित्याग के समय मेवाड़ का शासक कौन था? अर्जुन सिंह, संग्राम सिंह, उदय सिंह और विक्रमादित्य। तो विक्रमादित्य मीराबाई को काफ़ी इन्होंने परेशान किया था और इसी की वजह से मेवाड़ ने चित्तौड़ का है वो परित्याग कर दिया और आपकी कहाँ चली जाती हैं? गुजरात के आपके रणछोड़ मंदिर में है वो चली जाती हैं। तो यहाँ पर राइट आंसर है वो 4 था। परित्याग के समय विक्रमादित्य थे, लेकिन जब मीरा जी ने कहा जाता है कि रणछोड़ मंदिर में विलीन हो गई थी अंतिम समय, उस समय मेवाड़ के शासक उदय सिंह थे। उदय सिंह ने कुछ लोगों को, ब्राह्मणों को वहाँ उनको बुलाने के लिए भेजा था, लेकिन वो वापस है वो नहीं आती है। ठीक है, किस दुर्ग में जोहर नहीं हुआ? जयगढ़, गागरोन, सिवाना और जालोर। तो जयगढ़ किले में किसी भी प्रकार का कोई जोहर नहीं हुआ था। गागरोन किले में 1423 में जो होशंग शाह के आक्रमण के समय अचलदास खींची की जो नारियां हैं वो जोहर करती हैं और अचलदास खींची वीरगति को प्राप्त होते हैं। सिवाना दुर्ग में भी 1308 में जब आपके खिलजी ने आक्रमण किया तो उस समय जोहर हुआ था। 1311 में जालोर पर आक्रमण किया खिलजी ने, तब जोहर किया। और इसी के साथ में 1301 में सबसे पहले रणथंभौर, 1303 में आपका चित्तौड़ में रानी पद्मिनी ने जोहर किया था। किस चित्रकला शैली में पुरुषों के चेहरों पर चोट व चेचक के दाग प्रदर्शित हैं? बूंदी, मेवाड़, अलवर और जयपुर। तो जयपुर चित्रकला शैली में चूंकि यहाँ पर शीतला माता चाकसू का जो मंदिर है, इसी के प्रभाव से यहाँ पर चेचक के जो दाग है वो चित्रकला शैलियों पर भी हमें देखने को मिलता है।
परबतसर का मेला किस लोक देवता की स्मृति में आयोजित होता है? तेजाजी, पाबूजी, गोगाजी और रामदेव जी। तो तेजाजी की स्मृति में ही परबतसर का मेला है वो आयोजित होता है, ठीक है। और आज तेजाजी की दशमी भी है, भाद्रपद शुक्ल दशमी को तेजा दशमी के रूप में मनाया जाता है। तो आप सभी को तेजा दशमी, रामदेव जयंती, साथ ही साथ आज भाद्रपद शुक्ल दशमी के दिन ही खेजड़ली बलिदान दिवस है, उस वो बलिदान दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। तो तीन सौ तिरसठ बिश्नोई शहीदों को भी विनम्र श्रद्धांजलि और वीर तेजाजी को भी अपने वचन सिद्धता के लिए, कर्तव्य पालन के लिए ये आकर के अपने प्राणों की इन्होंने आहुति दी थी, तो इनको भी बहुत बहुत श्रद्धांजलि, श्रद्धा सुमन अर्पित करते हैं। नेक्स्ट है, कौन सा पुरुषों का आभूषण है? छेलकड़ी, नेवरी, पोत और सरी। तो छेलकड़ी ये पुरुषों के पैरों में पहना जाने वाला आभूषण है और नेवरी है ये महिलाएं पैरों में पहनती है। पोत और सरी है ये गलों का, गले का आभूषण है महिलाओं का। छेड़े किस अवसर पर गाए जाते हैं? शिशु मृत्यु, जागरण, वधु आगमन या फसल कटाई। तो किसी शिशु की मृत्यु हो जाती है तो उस मृत्यु के शोक का गीत है छेड़े। राजकुमारी, राजकुमारी जो मूमल है ये किस स्थान से संबंधित थी? कोलायत, अर्थुणा, लोदरवा और केला पानी। तो जैसलमेर की लोदरवा की राजकुमारी थी कौन? मूमल। और महेंद्र जो आपका अमरकोट सिंध प्रांत का था, इनके बीच की प्रेम कहानी काफी आप लोगों ने सुनी भी होगी। नेक्स्ट है 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान के कौन से जिले में उसकी ग्रामीण जनसंख्या का लिंगानुपात 1000 से अधिक है? मोस्ट रिपीटेड प्रश्न है ये। पाली, चित्तौड़गढ़, नागौर और जालोर। तो पाली का लिंगानुपात 1000 से अधिक है, कितना है? 1003 है। इसके अलावा किसी भी राज्य का, किसी भी सॉरी जिले का ग्रामीण लिंगानुपात 1000 से अधिक नहीं है। सुमेलित आपका कौन सा नहीं है चूज करना है। पशु और उसकी ब्रीड्स नस्ल ली हुई है, बकरी की है बड़वारी है, बिल्कुल सही है। गोवंश की है नाली, तो यही सुमेलित नहीं है। गोवंश ये नाली की बात करें तो ये हमारी भेड़ की नस्ल है, नाली, पुगल, इसके अलावा जैसलमेरी, सोनाणी, चनोथर, चोकला, ये भेड़ों की नस्लें हैं, ठीक है। और भैंस की भदावरी, जाफराबादी, मेहसानी, सूरती इत्यादि भैंस की नस्लें हैं। अरावली पर्वत श्रेणी में शिखरों में से कौन सा सर्वोच्च शिखर है? नाहरगढ़, सज्जनगढ़, कुंभलगढ़ और तारागढ़। तो इन्हीं विकल्पों में आपको चूज करना है कि इनमें से सर्वोच्च कौन सा होगा। तो कुंभलगढ़ है, 1224 मीटर इसकी ऊंचाई है, राजसमंद में है तो ये सर्वोच्च है इन विकल्पों में। बाकी हमारा सर्वोच्च कौन सा है? तारागढ़, 1727 मीटर ऊंचाई है, आबू में स्थित है। पर्यटक स्थल और स्थिति है वो दी हुई है। तो यहाँ पर पर्यटक स्थल आपके कौन से कहाँ पर लोकेटेड हैं? चौरासी खंभों की छतरी ये हमारी बूंदी में है। इसके अलावा रानी जी की बावड़ी, नवल सागर, फूल सागर, ये सारे बूंदी में हैं। दौलत बाग जिसको सुभान उद्यान के नाम से भी जाना जाता है, आना सागर झील के पास में अजमेर में है।
लालगढ़ पैलेस और लालगढ़ का किला, जूनागढ़ किला बीकानेर में है। जग मंदिर, जग निवास उदयपुर के पिछोला झील के निकट है। तो इस प्रकार से हमारा एक में चार है और दो में तीन है। इसके अलावा सी में एक है, तो राइट आंसर चार तीन एक और दो हो जाएगा विकल्प नंबर दो। राजस्थान की कृषि सांख्यिकी रिपोर्ट 2016-17 के अनुसार कुल उत्पादन की दृष्टि से फसलों को घटते क्रम में व्यवस्थित करें। घटते क्रम में यानी कि आपको डिसेंडिंग ऑर्डर में रखना है, सबसे ज़्यादा उत्पादन कौन सी फसल का होता है। तो ये 2016-17 की सांख्यिकी रिपोर्ट है। वर्तमान तक की देखा जाए तो मेरे पास में अभी 2019-20 तक के डेटा है, तो उसमें भी आपके इसमें प्रोडक्शन में ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं हुआ है, ये ज़िले आपके वही हैं। ठीक है, एक स्थान पर अगर बात करें पहले स्थान की तो सबसे ज़्यादा राजस्थान में प्रोडक्शन गेहूं का होता है और दूसरा स्थान है बाजरा का दो नंबर है, तीसरा है मक्के का और चौथा है चावल का। तो यहाँ पर ए डी बी और सी, ए डी बी सी यानी कि विकल्प नंबर हमारा तीन हो जाएगा। वहीं आपको पूछ लिया जाए कि राजस्थान में कृषि सांख्यिकी रिपोर्ट 2019-20 के अकॉर्डिंग कुल जो फसल क्षेत्र है यानी कि एरिया के हिसाब से आपको फसलें पूछी जाए तो एरिया में पहले आप गेहूं ना करके क्या करेंगे, बाजरा करेंगे। दूसरा एरिया में आप क्या करेंगे, गेहूं करेंगे, तीसरा मक्का और चौथा चावल करेंगे। तो गेहूं और बाजरा को एरिया के संबंध में आपको प्रतिस्थापित करना है, बाकी वाले सेम है। ठीक है, नेक्स्ट है राजस्थान के कौन से भाग में स्टेपी जलवायु पाई जाती है? अरावली के पूर्व में, हाड़ौती व बोराट पठारों के बीच में, अरावली व शुष्क पश्चिमी पेटी के बीच में या दक्षिणी राजस्थान में। तो अरावली और पश्चिमी शुष्क जो पेटी है इसके मध्य राजस्थान में जो बी एस एच डब्ल्यू प्रकार की कोपेन का वर्गीकरण हम पढ़ते हैं, तो ये जो है ये आपकी स्टेपी प्रकार की जलवायु है, अर्ध शुष्क प्रकार की जलवायु। नेक्स्ट है सन 2001 से 11 के बीच राजस्थान के कौन से जिलों की जनसंख्या में 30 प्रतिशत से अधिक दशकीय वृद्धि है वो दर्शाई गई है। बांसवाड़ा, जोधपुर, जैसलमेर, बाड़मेर ये जिले दिए हैं, आगे आपके कूट दिए गए हैं। तो ये सवाल बहुत बार प्रीवियस एग्जाम्स में भी पूछा है। सबसे ज़्यादा दशकीय वृद्धि दर किसकी है? बाड़मेर की है, कितनी है? बत्तीस पॉइंट पाँच प्रतिशत, साढ़े बत्तीस। उसके बाद में किसकी है? जैसलमेर की कितनी है? अड़तीस पॉइंट सॉरी इकतीस पॉइंट आठ परसेंटेज। और उसके बाद में है जोधपुर की सत्ताईस पॉइंट सात परसेंटेज। तो इसमें पूछा है तीस प्रतिशत से अधिक है, तो तीस प्रतिशत से अधिक केवल सी और डी है, यानी कि विकल्प नंबर हमारा चार राइट आंसर है। नेक्स्ट है जैसलमेर जैन मंदिर की स्थापना का उल्लेख करने वाला प्रतिहार अभिलेख कौन सा है? मंडोर, नाडोल, नागदा और घटियाला। तो यहाँ पर प्रतिहार अभिलेख विकल्प में केवल दो ही हैं, जिसमें घटियाला अभिलेख में जैन मंदिर की स्थापना का भी उल्लेख मिलता है।
ग्वालियर अभिलेख में मलेच्छों का नाशक किसको कहा गया है? विग्रहराज चतुर्थ, विमल शाह, नागभट्ट या मिहिर भोज? तो नागभट्ट प्रथम को मलेच्छों का नाशक कहा गया है ग्वालियर अभिलेख में। सुल्तान जलालुद्दीन खिलजी के रणथंभौर अभियान के समय वहां का शासक कौन था? गोविंदराज, वीर नारायण, हम्मीर या रतिपाल? तो जलालुद्दीन खिलजी ने बारह सौ बानवे में सबसे पहले है वो आक्रमण करता है आपका रणथंभौर पर, ठीक है, और उस समय हम्मीर देव चौहान यहाँ के शासक थे। बिजोलिया अभिलेख के अनुसार सांबर झील का निर्माण किसने करवाया? गोविंदराज, वासुदेव, विग्रहराज, दुर्लभराज। तो वासुदेव ने बिजोलिया शिलालेख के अभिलेख के अनुसार सांबर झील का है वो निर्माण करवाया था और बिजोलिया शिलालेख में चौहानों को वत्स गोत्रीय ब्राह्मण से उत्पन्न माना है। खानवा के युद्ध में बाबर के विरुद्ध राणा सांगा के पक्ष में कौन नहीं लड़ रहा था? ठीक है, तो सूर्यमल, रायमल, पृथ्वीराज और कल्याणमल। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा हमारा कौन सा? सूर्यमल नामक कोई शासक नहीं था, रायमल था बीकानेर का, ठीक है, पृथ्वीराज भी था और कल्याणमल भी था, ठीक है, तो ये आपके राइट आंसर है वो एक हो जाएगा। किस पुरातात्विक स्थल को धूलकोट के नाम से भी जाना जाता है? नमाना, बागोर, आहड़ और नागदा। तो आहड़ को धूलकोट, ताम्रवती नगरी, आघाटपुर के नाम से भी जाना जाता है। अकबर के संरक्षण में मानसिंह द्वारा अपना प्रथम सैन्य अभियान किसके विरुद्ध है वो चलाया गया था? सुरजनहाड़ा, महाराणा प्रताप, केदार राय या रामचंद्र देव। तो सुरजनहाड़ा के विरुद्ध में पंद्रह सौ उनहत्तर में अकबर ने पहला जो अभियान है वो चलाया। किस रियासत के विरुद्ध चलाया? तो आपको ध्यान में रखना है रणथंभौर। ये सुरजनहाड़ा रणथंभौर का शासक था, पंद्रह सौ उनहत्तर में इनके विरुद्ध है ये अभियान चलाया था मान सिंह ने। जयपुर राज्य मीणा सुधार समिति का गठन किस स्थान पर हुआ? करौली, दौसा, नीम का थाना, खेतड़ी। तो नीम का थाना में अप्रैल 1944 में मुनि मगन सागर की अध्यक्षता में एक विशाल सम्मेलन का आयोजन होता है और इसी सम्मेलन में जयपुर राज्य मीणा सुधार समिति का गठन है वो किया जाता है और इसके अध्यक्ष है वो बंसीधर शर्मा को इसके अध्यक्ष है वो बनाया जाता है। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बंसीधर शर्मा इनके अध्यक्ष बने थे, ठीक है। डाबड़ा कांड किस क्षेत्र के किसानों से संबंधित है? अलवर, भरतपुर, सीकर या जोधपुर? तो डाबड़ा कांड जोधपुर के किसानों से संबंधित है। यह कांड आपका 13 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को घटित हुआ था। मेवाड़ प्रजामंडल के प्रथम अधिवेशन का अध्यक्ष कौन था? माणिक्यलाल वर्मा, बलवंत सिंह मेहता, रमेश चंद्र व्यास या मोहनलाल सुखाड़िया। तो मेवाड़ प्रजामंडल का गठन तो हुआ था 24 अप्रैल 1938 को बलवंत सिंह मेहता के निवास पर। इनके अध्यक्ष बनाए गए थे बलवंत सिंह मेहता को। लेकिन इसका जो पहला अधिवेशन है, ये जो फर्स्ट सेशन है, ये माणिक्यलाल वर्मा की अध्यक्षता में है वो हुआ था, ठीक है।
प्रजामंडल के अध्यक्ष पूछा जाए तो तो आप क्या बताएंगे? बलवंत सिंह मेहता। और प्रजामंडल के अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? पहले अधिवेशन की तो वो की थी माणिक्यलाल वर्मा जी ने। और प्रजामंडल के माणिक्यलाल वर्मा किस पद पर थे? तो माणिक्यलाल वर्मा को इस प्रजामंडल का महामंत्री बनाया गया था। ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। किस समिति ने मत्स्य संघ में वृहद राजस्थान के विलय की है वो अनुशंसा की? बलवंत राय मेहता, फजल अली, वी एन गाडगिल और शंकर राव देव समिति। तो शंकर राव देव समिति इसके द्वारा मत्स्य संघ को आपको भरतपुर और धौलपुर के जो शासक थे ये यूपी मध्य प्रदेश में मिलना चाहते थे, तो इन्होंने एक कमेटी है वो शंकर राव देव समिति की अध्यक्षता में एक कमेटी गठित की गई और इस कमेटी ने बाद में जनमत संग्रह करवाया और उसके बाद में जनता की राय के आधार पर आपका धौलपुर और आपका जो मेनली भरतपुर है इनको किस में शामिल किया गया था? राजस्थान में शामिल किया, यूपी में शामिल नहीं किया। ठीक है, तो यहाँ राइट आंसर हमारा डी हो जाएगा, शंकर राव देव समिति। ठीक है, फजल अली ये राज्य पुनर्गठन आयोग से संबंधित थे और वी एन गाडगिल ने मत्स्य संघ का नाम है वो मत्स्य संघ प्रपोज किया था और साथ ही साथ मत्स्य संघ 15 मई उन्नीस सौ उनचास को राजस्थान यानी कि वृहद राजस्थान में शामिल हो गया था पांचवें चरण के अंतर्गत। ये बात आपको ध्यान में रखनी है। चंद्रसेन अपने राज्य की आम जनता में अलोकप्रिय क्यों हो गए थे? मारवाड़ का प्रताप अलोकप्रिय क्यों हुए? जनता पर कर बढ़ाए, महाजन वर्ग से धन की लूट की, सामाजिक प्रथाओं में अनावश्यक हस्तक्षेप किया या स्वयं की विलासिता पर अधिक खर्च किया। तो इन्होंने महाजन वर्ग जो आपका सेठ साहूकार थे उनसे क्या की थी, इन्होंने लूट इत्यादि है वो कर ली थी। ठीक है, इसी वजह से ये आम जनता में क्या हो गए थे, अलोकप्रिय हो गए थे। आपको कमेंट सेक्शन में आज का फाइनल जो आपके लिए सवाल है वो ये है, कमेंट सेक्शन में आपको बताना है कि राव चंद्रसेन ने, इनको मारवाड़ का भूला बिसरा शासक भी कहा जाता है और मारवाड़ का प्रताप भी कहा जाता है। तो राव चंद्रसेन ने अपनी गतिविधियों का केंद्र है वो मुगलों के विरुद्ध कहाँ पर रखा, कौन से दुर्ग पर इन्होंने अपनी गतिविधियों का केंद्र है वो रखा। आपके लिए विकल्प है जालोर दुर्ग, दूसरा है सिवाना दुर्ग, तीसरा है कुंभलगढ़ दुर्ग और चौथा है आपका मेहरानगढ़ दुर्ग। ठीक है, प्रश्न ये है कि इन्होंने मुगलों के विरुद्ध जो संघर्ष किया था, प्रतिरोध किया था मुगलों से, यह किस दुर्ग में रहते हुए इन्होंने किया था, इनकी शरण स्थली कौन सा दुर्ग रही थी, मेवाड़ राज्य सॉरी मारवाड़ की शरण स्थली, वो आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। साथ ही साथ आप सभी के लिए एक बहुत ही आज महत्वपूर्ण सूचना है कि आज साढ़े दस बजे हमारा एक सेशन रहेगा जिसमें कि एक डेमो वीडियो लेक्चर के रूप में रहेगा। हमारे जो Om digital study mobile application पर स्मार्ट कोर्सेज संचालित किए जा रहे हैं राजस्थान की विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए, तो उसका एक जो वीडियो है वो आपको आज हमारे यूट्यूब चैनल पर फ्री में अवेलेबल होगा। और आज चूंकि खेजड़ली बलिदान दिवस है तो इसी दिवस पर लोक संत जाम्भोजी और खेजड़ली बलिदान दिवस के बारे में भी उस वीडियो में आपको बताया गया है। साथ ही आपके पश्चिमी राजस्थान के प्रमुख लोक संत जसनाथ जी के बारे में भी उस वीडियो में है। तो लोक संतों का, राजस्थान के प्रमुख जो लोक संत हैं, उस टॉपिक से ये वीडियो लेकर के यूट्यूब पर आज है वो साढ़े दस बजे अपलोड होगा। तो उस वीडियो को आप ज़रूर देखिए, उस संबंध में आपकी क्या राय रहती है वो भी कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर लिखिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। वैसे सेशन हमारा साढ़े दस बजे ये रहता है, लेकिन आज मैं थोड़ा सा आपको जल्दी ये डाल रहा हूँ क्योंकि साढ़े दस बजे आज हमारा वो वाला वीडियो अपलोड होगा। तो उस वीडियो को भी आप ज़रूर देखिए। और वो वीडियो एक डेमो लेक्चर के रूप में है, यानी कि हमारे मोबाइल एप्लीकेशन पर सारे के सारे जो वीडियोज़ इत्यादि है, वो वीडियो लेक्चर इत्यादि रिकॉर्डेड फॉर्मेट में है, वो सारे के सारे आपको आज जो वीडियो मिल रहा है उसी फॉर्मेट में रहेगा। तो आप लोगों के कुछ डाउट्स थे कि सर मोबाइल एप्लीकेशन में आप किस प्रकार से पढ़ाएंगे, क्या आप ऑन स्क्रीन रहेंगे या फिर डिजिटल बोर्ड से होगा, तो वो आप सारा उस वीडियो में है वो देख पाएंगे। ठीक है, तो आप वीडियो ज़रूर देखिए, आगामी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए भी बहुत ही आपका महत्वपूर्ण है, यूजफुल है। तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका। कल के आज इवनिंग के सेशन में हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए शुक्रिया। कल वाला इवनिंग सेशन हमारा नहीं हो पाया था, तो आज हम इवनिंग सेशन ज़रूर रखेंगे। आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। न, न, नमस्कार। Thank you so much all of you. और इस सवाल का जवाब आप ज़रूर देवें।